हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Dr Sumit Rawat और health से जुड़ी हुई लेटेस्ट रिसर्च, लेटेस्ट जानकारी आपके पास लेकर आता हूं। आज मैं बात करूंगा diabetes Reversal की कि क्या हम diabetes को पलट सकते हैं, क्या diabetes रिवर्स हो सकती है या रेमिशन में जा सकती है, क्या ऐसा संभव है। सबसे पहले ये देखते हैं कि diabetes क्या है। diabetes जो है इसका हिंदी नाम बहुत ही अच्छा रखा गया है, यानी कि मधुमेह, यानी sugar से जिसको प्रॉब्लम होती है, यानी शक्कर की या ग्लूकोज की टॉक्सिसिटी, यानी कि जो शक्कर आज तक आपको फ़ायदा पहुंचा रही थी, एक सर्टेन दिन ऐसा होता है कि sugar आपको नुकसान पहुंचाने लगती है। तो sugar अगर आपको नुकसान पहुंचाने लगती है तो क्या हम इसको दवाइयाँ खा के ठीक करने लगते हैं? ऑफ कोर्स आप मेडिसिन खाते हैं कि sugar कम रहने लगी। क्यों खाते हैं आप मेडिसिन? क्योंकि इसके लॉन्ग टर्म नुकसान ना हो, यानी कि जो जहर हमारे शरीर को नुकसान पहुंचा सकता है वो ना पहुंचाए। तो क्या सच में ऐसा हो पाता है कि जब आप दवाइयाँ खाते हैं तो आपके जो नुकसान होने वाले हैं वो कम हो जाते हैं? और अगर आपको diabetes है तो क्या आपको sugar खाते रहना चाहिए या थोड़ी-थोड़ी sugar खाते रहना चाहिए और बदले में उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए जब आप दवाइयाँ खाते हैं तो दवाई से क्या उसको न्यूट्रलाइज करना चाहिए? क्या ये अप्रोच सही है? मैं बोलूँगा रिसर्चेस बोलती हैं कि ये अप्रोच सही नहीं है। देखिए, अगर कोई मान लीजिए कि कोई, अ, ऐसी चीज़ है जिससे, अ, आपको दिक्कत होती है, जैसे पोल्यूशन से दिक्कत होती है, या मान लीजिए कि किसी ने आपकी, अ, किसी चीज़ में एक जहर मिला दिया है जिससे डायरिया हो सकता है या कोई चीज़ हो सकती है, तो क्या आप उस जहर को टॉलरेट करने के लिए ऐसा पसंद करेंगे कि आप बार-बार जहर पीते जाएं और बार-बार उसको न्यूट्रलाइज करने की दवाई भी पीती जाएं साथ में? तो ये तो बहुत ही बेवकूफ़ी होगी। तो इसीलिए मैं बोलूँगा अकलमंदी इसी चीज़ में है कि आप diabetes को रिवर्स करने की कोशिश करें। ये एक प्रॉपर डाइट, एक प्रॉपर डाइट प्लान, एक प्रॉपर, अ, बैलेंस्ड लाइफ, एक प्रॉपर जो है, अ, healthy life जीने के साथ, एक प्रॉपर लाइफस्टाइल प्लानिंग के साथ ये संभव है और मैं इसमें आपकी हेल्प कर सकता हूँ। अ, दुनिया में ऐसे हज़ारों पेशेंट्स हैं, कम से कम दसों हज़ार पेशेंट हैं जिन्होंने ये अचीव किया है कि वो अपनी diabetes को, अ, रिवर्स कर पाए हैं और ये ऑलरेडी पब्लिश लिटरेचर में आज की डेट में मौजूद है। तो ये कहीं भी एक मिथ नहीं है, आज की डेट में ये मौजूद है कि रेमिशन पॉसिबल है। इसमें मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ। अगर आप एक कस्टमाइज्ड डाइट प्लान चाहें तो आप मुझे Nirog Mantras at the rate of Gmail पे मेल कर सकते हैं, जिसको मैं डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे नीचे दे दूँगा, तो उसमें आप मेल कर सकते हैं और कोशिश करूँगा कि मैं आप में से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये डाइट प्लान पहुँचा सकूँ। अ, वीडियो लंबा ना हो इसके लिए ज़रूरी है कि पूरा डाइट प्लान मैं यहाँ पे डिस्कस नहीं कर सकता। इसका मोटा-मोटा मैं आपको एक बता सकता हूँ कि देखिए, diabetes में जब sugar फ्लक्चुएट होता है या सडनली जब sugar हमारे ब्लड में आता है, जब भी हम कोई ऐसी खाना खाते हैं जो हाई sugar डाइट होती है, जो अल्ट्रा प्रोसेस्ड या अल्ट्रा रिफाइंड फूड होता है, तो ये सडनली हमारे ग्लूकोज को स्पाइक करता है। तो जैसे कि हेलमेट हमारी जान बचाता है, तो जब हमको एक्सीडेंट होता है तो हमें एक सिर पे हम बाइक जब भी चलाते हैं, कोई गाड़ी चलाते हैं, एक हेलमेट पहन लेते हैं तो वो क्या करता है, हमें जर्क से बचाता है। तो इसी तरह की अप्रोच हम जो है इसमें अपनाते हैं कि जैसे होल फूड्स होते हैं जिसमें काफ़ी फाइबर होता है, और इसके अलावा कई ऐसे फूड्स होते हैं जो कि ग्लूकोज के एब्जॉर्प्शन को कम करते हैं, जो कि ग्लूकोज के रिसेप्टर को ब्लॉक करते हैं या ग्लूकोज के रिसेप्टर को ज़्यादा सेंसिटिव बनाते हैं, या ऐसे फूड्स हैं कि जो इंसुलिन के जो सेंसिटिविटी है उसको बढ़ा देते हैं, क्योंकि इंसुलिन ही एक मेन हार्मोन है जो कम करता है। नेचुरल इंसुलिन की बात कर रहा हूँ, आर्टिफिशियल इंजेक्शन की बात नहीं कर रहा हूँ। जो नेचुरल इंसुलिन हमारे बॉडी में काम करता है, इसकी सेंसिटिविटी को ऐसे खाने होते हैं, ऐसे बैक्टीरिया होते हैं आपके गट में जो दिए जा सकते हैं, जिससे कि ये sugar की जो एकदम से पीक आती है उसको रोका जा सकता है, उसको कम किया जा सकता है। तो ये एक ओवरऑल प्लान होता है जिस पे हम डिटेल में काम कर सकते हैं। इसमें लगभग छः महीने से एक साल का समय लग सकता है, लेकिन ये संभव है। किसके लिए संभव है? टाइप टू diabetes के पेशेंट्स और ऐसे पेशेंट्स जिनमें अभी तक कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं आया है, जैसे कि किडनी फेलियर, लिवर फेलियर, इस तरह का कोई कॉम्प्लिकेशन अगर आपको नहीं आया है तो आप रिवर्सल के लिए जा सकते हैं। आइए मैं समझता हूँ, आपको समझाता हूँ कि ये जो रिवर्सल है इसके क्या बेनिफिट हैं। तो देखते हैं एक प्रॉपर एक रिसर्च जो एन ई जे एम में छपी है उसमें क्या छपा है और उसमें क्या देखा गया, और diabetes Reversal वर्सेस दवाइयों का जो इफ़ेक्ट है आप अगर कई साल तक लेते हैं तो क्या देखने को मिलता है। आइए।
तो ये हम देख रहे हैं वर्ल्ड की सबसे मानी हुई जर्नल जो है, दुनिया में सबसे मानी हुई जर्नल में से एक है New England Journal of Medicine. इसमें लगभग पाँच हज़ार लोगों पे जो रिसर्च की गई, ऐसे लोग जो दवाई खा रहे थे और लंबे समय से दवाई खा रहे थे diabetes की, इन सभी को टाइप टू diabetes थी। तो इनका आउटकम क्या निकला और इनकी कितनी ग्लूकोज कंट्रोल हो पाई, तो ये इसमें बताया गया है कि क्या-क्या दवाइयाँ ये ले रहे थे। और इनके जो एच बी ए वन सी था वो सिक्स पॉइंट एट से लेके एट पॉइंट फाइव के आसपास था। और ये अलग-अलग दवाइयाँ हैं, जैसे कि इंसुलिन ग्लार्गिन फॉर्म में जो आता है उसको ले रहे थे, सल्फोनाइल यूरिया, ग्लिमीप्राइड ले रहे थे, इसके साथ ये लेराग्लूटाइड और सीटाग्लिप्टिन, ये अलग-अलग दवाइयाँ ले रहे थे। और इसमें आउटकम देखा गया कि इनका बहुत सारे लोगों का जो कंट्रोल आया वो लगभग लगभग सात के आसपास हो पाया। इसके अलावा कुछ ऐसे भी थे कि जिसमें साढ़े सात के आसपास भी एच बी ए वन सी था। इसका मतलब कि किसी में भी ये साढ़े छः के आसपास जो है कंट्रोल लेवल तक नहीं पहुंच पाया। इसके साथ साथ इन्होंने ये भी देखा है कि लॉन्ग टर्म मतलब लंबे समय तक इन लोगों को क्या-क्या ट्रीटमेंट लेने से फ़ायदे हुए।
तो आइए इस रिसर्च के बैकग्राउंड में और जो बाकी मेडिकल रिसर्च हो चुकी हैं उसमें देखते हैं कि diabetes Reversal में क्या फ़ायदे हैं और मेडिकल ट्रीटमेंट में क्या फ़ायदे हैं। एक कंपैरिजन चार्ट मैंने बनाया है, इसको हम देख लेते हैं। तो ये रहा हमारा कंपैरिजन चार्ट। Diabetes Reversal की अगर अपन बात करें तो इसमें ग्लूकोज कंट्रोल जो है मिलता है। मेडिकल ट्रीटमेंट की बात करें इसमें भी ग्लूकोज कंट्रोल मिलता है। अब कितना स्टेबल कंट्रोल मिलेगा ये डिपेंड करेगा कि आप कितना रेगुलरली दवाई खाते हैं। इधर भी अगर आपकी डाइट सही रहती है तो उस पर भी डिपेंड करेगा कि ग्लूकोज कंट्रोल कैसा रहता है। एडवर्स इफेक्ट की बात करें तो diabetes Reversal में कोई भी एडवर्स इफेक्ट नहीं है, परंतु अगर आप किसी भी प्रकार की दवाई लेते हैं तो उसमें भांति-भांति के एडवर्स इफेक्ट हो सकते हैं। आपको पेट में जलन पड़ सकती है, हो सकता है किसी लोगों को डायरिया हो सकता है, किसी लोगों को वॉमिटिंग जैसी सेंसेशन आ सकती है, किसी किसी लोगों का वजन घट सकता है इत्यादि। लॉन्ग टर्म बेनिफिट की बात करें, diabetes Reversal में डेफिनेटली लॉन्ग टर्म बेनिफिट है। लॉन्ग टर्म कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं अगर आप मेडिकल ट्रीटमेंट ले रहे हैं, हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं। अब ये डिपेंड करेगा कि आप कितना स्ट्रिक्टली दवाई को खाते हैं, उसके अलावा आप उसकी जो अपनी अन्य लाइफस्टाइल है उसके साथ कैसे इसका तालमेल बिठाते हैं। वहीं अगर बात करें तो वेट गेन की बात करें तो वेट गेन जो है diabetes Reversal में नहीं होता है। वहीं अगर अपन बात करें, थोड़ा हल्का हो भी सकता है। वहीं अगर अपन बात करें वेट गेन की मेडिकल ट्रीटमेंट में तो डेफिनेटली 50 से 60 परसेंट लोगों को वेट गेन होता है। तो अगर आप मोटे हैं तो आप और ज़्यादा मोटे हो सकते हैं। क्वालिटी ऑफ लाइफ की बात करें, diabetes Reversal में क्वालिटी लाइफ काफ़ी अच्छी हो जाती है। वहीं क्वालिटी ऑफ लाइफ की बात करें मेडिकल ट्रीटमेंट से तो दिन रात आपको दवाइयाँ खानी पड़ेंगी या इंसुलिन के इंजेक्शन लगाने पड़ेंगे, तो क्वालिटी ऑफ लाइफ जो है वो प्रभावित रहती है। बात करेंगे खतरनाक बीमारियों की, जैसे कैंसर की रिस्क या स्ट्रोक की रिस्क, तो ये diabetes Reversal में काफ़ी कम हो जाती है। वहीं कैंसर की रिस्क जो है वो मेडिकल ट्रीटमेंट में कई बार अगर आपकी sugar सही मेंटेन नहीं हो, H B A one C सात के ऊपर रहे तो बढ़ भी सकती है। वहीं स्ट्रोक की रिस्क में ऐसा देखा गया है कि लॉन्ग टर्म जो लोग ये ट्रीटमेंट ले रहे थे उनमें स्ट्रोक की रिस्क की संभावना भी पाई गई, यानी कि लकवा लगने के चांसेस हो सकते हैं। अब एच बी ए वन सी की बात करें कि हमारा कंट्रोल कैसा रहता है, तो diabetes Reversal तभी संभव है जब आपका एक साल तक एच बी ए वन सी साढ़े छः से कम रहे। और वहीं जो लोग लगातार दसों साल से दवाई खा रहे थे तो ऐसा देखा गया कि उनका ओरिजिनली डायग्नोसिस पे जितना H B A one C था उससे दवाइयाँ खाने के बाद जो है 0.3 से लेके 1% तक का उसमें कमी आई है, यानी कि कोई 2-3% की कमी तो किसी में भी नहीं देखने को मिली। अब दवाइयाँ ऑलरेडी हम नाम बता चुके हैं कि इंसुलिन, ग्लिमीप्राइड, सीटाग्लिप्टिन और सल्फोनिल यूरिया इत्यादि इत्यादि जो थे ये स्टडी में यूज़ किए गए थे।
तो अभी आपने देखा कि diabetes Reversal के क्या-क्या फ़ायदे हैं, और मैं ये बोलूँगा कि अगर आपको कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, अगर आप टाइप टू डायबिटिक हैं और अगर आपको हाइपोग्लाइसीमिया यानी sugar की अगर आपको कमी नहीं होती है तो आप इसको ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। अगर आपके बहुत ज़्यादा sugar डाउन नहीं होती है तो आप ये ट्राई कर सकते हैं। डॉक्टर की सलाह लें कि आप इसे कब शुरू कर सकते हैं, और एक बार आपने शुरू किया है तो कंसिस्टेंटली आप एफर्ट इस पर करते रहें। आपकी ना सिर्फ sugar कम होगी बल्कि आपकी एनर्जी लेवल जो है वो बढ़ जाएंगे, आप अच्छा महसूस करेंगे। इसके अलावा आपके जो हार्ट डिजीज़ के कॉम्प्लिकेशन है वो कम हो जाएंगे। तो इसी के साथ मैं आपको शुभकामनाएं दूंगा कि अगर आप ये सोच रहे हैं कि Reversal करना है तो बहुत जल्दी इसको शुरू करें और एक healthy life जीने की तरफ कदम बढ़ाएं। तो उसके लिए आपको शुभकामनाएं। नमस्कार, thank you.